हेलो दोस्तों, कैसे हो और आपकी तैयारी कैसे चल रही है बोर्ड एग्जामिनेशन की? लड़ना है ना इस बार? देखिए, आपके लिए मैं एक एग्जाम जो है वो ऑब्जेक्टिव का सीरीज चला रहा हूँ, ठीक है। देखिए, इसके पहले मैं दो वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैं हिस्ट्री के चालीस चालीस क्वेश्चन करवाया हूँ उसमें, ठीक है। देखिए, अगर आप बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इससे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बहुत सारे ऑब्जेक्टिव दूंगा, इतना सारा ऑब्जेक्टिव आपको दे दूंगा, मतलब हर चैप्टर हर सब्जेक्ट के पाँच सौ कम से कम ऑब्जेक्टिव आपको दूंगा। इससे बाहर आपको ऑब्जेक्टिव कहीं किस कोई तरह का बुक खरीदना आपका जरूरत नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे हमारे चैनल से जुड़ जाइए, डेली का डेली वीडियो अपलोड होगा, सुबह शाम अपलोड करेंगे वीडियो, डेली का डेली सुबह शाम आएगा, ठीक है। एक दिन में आपको चालीस या फिर अस्सी ऑब्जेक्टिव मिलेंगे आपको, ठीक है। तो चैनल से जुड़ जाइए। ये हमारा पार्ट थर्ड वीडियो है, ठीक है, ये पार्ट थर्ड वीडियो है। तो देखते हैं, इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है। देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने कि हड़प्पा सभ्यता में युगल समाधान किस स्थल से हो, मिला है? तो किस स्थल से मिला है? तो इसका पहला का आंसर आपका हो जाएगा बी, यानी कि लोथल से मिला है, ठीक है। लोथल ये आपका आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। देखिए, आपके सामने अगला प्रश्न कि सिंधु घाटी सभ्यता से किस युग की, सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो किस युग की मानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो कांस्य युग की मानी जाती है, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने कि उत्तर वैदिक काल की अवधि क्या थी? तो उत्तर वैदिक काल की अवधि एक हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व थी। देखिए, ईसा पूर्व का मतलब आपको समझ में आता है कि नहीं कि ये एक हज़ार से छः सौ जा रहा, यानी कि ईसा मसीह के छः एक हज़ार साल पहले से ईसा मसीह के एक हज़ार साल बाद तक, ठीक है, सॉरी छः सौ साल बाद तक, यानी कि चार सौ साल तक ये उत्तर वैदिक काल चली थी, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने कि सिंधु घाटी सभ्यता की विशिष्ट वस्तु क्या थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता की विशिष्ट वस्तु थे मुहरे, ठीक है, मुहरे। अगला प्रश्न कि वैदिक सभ्यता के संस्थापक कौन थे? तो वैदिक सभ्यता के संस्थापक कौन थे? तो वो आर्य थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का नेपोलियन कहलाता है, यानी कि भारत का नेपोलियन किन्हें कहा जाता है? भारत का नेपोलियन, तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इस चीज़ को। देखिए लास्ट तक बने रहिएगा, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज करवाने वाला हूँ, जो एग्जामिनेशन में आप देखिए इतना ऑब्जेक्टिव कर लीजिएगा ना तो पक्का लड़ ही जाएगा, इसमें से शायद ही कोई ऑब्जेक्टिव फाका आपका जाएगा, बाकी सारा का सारा लड़ेगा, ये बात आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अशोक का अभिलेख सर्वप्रथम किसने पढ़ा है? अशोक का अभिलेख सर्वप्रथम किसने पढ़ा है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि प्रिंसेप ने पढ़ा था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन थे? तो गुप्त का वंश का संस्थापक कौन थे? श्रीगुप्त, ठीक है। अगला प्रश्न है हर्षवर्धन हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? तो हर्षवर्धन कहाँ के शासक थे? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हो जाएगा आपका कन्नौज के शासक थे, ठीक है। अगला प्रश्न कि अरबों का सिंध विजय कब हुई? अरबों की सिंध विजय कब हुई? तो इसका ऑप्शन नंबर डी होगा सात सौ बारह ईस्वी में, ठीक है।
देखिए अगला प्रश्न है कि सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? तो सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में, सबको पता है सांची का स्तूप। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, एग्जामिनेशन में इसी तरह का क्वेश्चन आता भी है। नगरीय सभ्यता के नाम से माना जाता है, तो नगरीय सभ्यता के नाम से क्या माना जाता था? हड़प्पा सभ्यता जो है वो नगरीय सभ्यता के नाम से माना जाता है, ठीक है। प्रारंभिक वैदिक काल की अवधि क्या थी? तो प्रारंभिक वैदिक काल की अवधि थी 1500 से 1000 ईसा पूर्व तक, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अकबर के किस काल में दीन ए इलाही धर्म चलाया? तो अकबर ने किस साल, किस धर्म, दीन इलाही धर्म चलाया, यानी कि किस साल में, ठीक है। तो किस साल में इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में, ठीक है। दारा एवं शाहजहां के पास आगरा में रहती थी, दारा एवं शाहजहां के पास आगरा में रहती थी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? जहाँ आरा। जहाँ आरा जो थी क्या थी? दारा और शाहजहां के पास आगरा में ही रहती थी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बाबर चं-, चंगेज खां का कौन सा वंश वंशज था? यानी बोलो कि बाबर जो था वो चंगेज खां का कौन सा वंशज था? इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चौदहवां वंशज था, ठीक है। देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला है कि गुलबदन बेगम कौन थी? तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लेखिका थी गुलबदन बेगम, ठीक है। हुमायूं का भाई कौन था? हुमायूं का भाई का नाम क्या था? तो हुमायूं का भाई था, इनमें से सभी थे। देखिए ये भी कामरान भी थे, अस्करी भी थे, हिंदाल भी थे, ये तीनों क्या थे? हुमायूं का भाई थे, ठीक है। पानीपत की प्रथम लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की प्रथम लड़ाई देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लीजिएगा कहीं पे, उन्नीस पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है। देखिए वीडियो अगर एक बार आप, एक बार में आपको समझ में नहीं आता, एक बार में आप अच्छा से नहीं देख पाते हैं, एक बार में आपको याद नहीं हो पाता, दोबारा देखिए, दोबारा नहीं तो दोबारा देखिए, पक्का आपको याद हो जाएगा, ठीक है। कृष्णदेव राय का शासनकाल है, तो कृष्णदेव राय का शासनकाल कब से कब तक है? तो पंद्रह सौ नौ ईस्वी से पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी तक है, ठीक है। निकोलो कॉन्टी किस देश का यात्री था? तो निकोलो कॉन्टी जो थे वो इटली के थे, ठीक है, यात्री थे। निम्नलिखित में से कौन महिला संत थी? तो महिला संत कौन थी इनमें से? तो इनमें से देखो मीरा भी तो महिला ही संत थी, अंडाल भी थी, काराइल भी थी, तीन इनमें सभी हो जाएगा, ठीक है, सभी हो जाएगा यहाँ से। रामानंद के शिष्य थे, रामानंद के शिष्य कौन थे? तो रामानंद के शिष्य आपका हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पीपा भी थे, कबीर भी थे, रैदास भी थे, सभी रामानंद के ही शिष्य थे, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि कृष्ण को कौन अपना पति मानती थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही प्रमुख प्रचलित क्वेश्चन। अपना पति कौन मानती थी? तो कौन नहीं जानता इस क्वेश्चन को? ए हो जाएगा मीरा। इस पर गाना भी तो निकला हुआ ना कि मीरा जो थी वो, मीरा पे बहुत सारा गाना भी निकला हुआ है, यानी कि कृष्ण को अपना पति मानती थी मीरा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि अब्दुल रज्जाक समरकंदी नामक यात्री ने किसके यात्रा वृत्तांतों को पढ़ा और उसने उससे प्रेरणा ली? तो आपका 25 नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, इब्न बतूता।
ठीक है। किताब उल हिंद कुल कितने अध्यायों में विभक्त है? किताब उल, उल हिंद कुल कितने अध्यायों में विभक्त है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अस्सी अध्याय में, ठीक है। महलबाड़ी व्यवस्था में राजस्व वसूलने का इकाई क्या था? तो इसका ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी, यानी कि महल हो जाएगा, ठीक है। महल क्या है? महलबाड़ी व्यवस्था, यानी कि इस तरह से भी याद कर सकते हैं कि महलबाड़ी व्यवस्था में राजस्व वसूलने का इकाई क्या था, तो महल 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 मिल रहा ना। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो सिंधु ने किया था, बी नंबर ऑप्शन, ठीक है। अवध के नवाब वाजिद अली शाह को गद्दी पर से कब हटाया गया था? नहीं, अवध के नवाब वाजिद अली शाह को गद्दी पर से कब हटाया गया था? तो इसका, इसका ऑप्शन नंबर रहेगा डी, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हटाया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि झांसी ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? झांसी में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का जो क्रांति था उसका नेतृत्व किसने किया था? तो इसका किसने किया था उसका नेतृत्व? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है। और ऐसे भी रानी लक्ष्मीबाई झांसी के युद्ध में क्या कौन अठारह सौ सत्तावन में हुआ था उसका नेतृत्व लक्ष्मीबाई के थे, अधिकांश को पता भी होगा। एनफील्ड राइफलों का इस्तेमाल किसने सर्वप्रथम शुरू किया था? तो किसने सर्वप्रथम शुरू किया था? तो हेनरी हार्डिंग ने, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी की प्लासी की लड़ाई में बाहर के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? यानी कि सत्रह सौ सत्तावन में जब प्लासी की लड़ाई हो रही थी उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो उसमें था रॉबर्ट क्लाइव था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम भारत में रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? तो सर्वप्रथम भारत में रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई तो सबको ही जानता है, बहुत ही प्रचलित क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, सबको जानता है कि मुंबई से थाने तक चलाई गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत में औपचारिक जनगणना कब प्रारंभ हुई थी? औपचारिक रूप से जनगणना कब प्रारंभ हुई थी भारत में? तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका हो जाएगा चौंतीस का डी हो जाएगा, यानी कि अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हो जाएगा, ठीक है। चौरा चौरी की घटना कब हुई थी? चौरा चौरी का जो घटना हुआ कब घटा था? तो वो घटा था पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन कितना को पता भी होगा कि महात्मा गांधी जी ने किए थे, ठीक है। मुस्लिम लीग की स्थापना जो थी वो किसने की थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था? तो खां बंधु ने किया था, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष, आ, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने की घोषणा कब किया था? तो मुस्लिम लीग प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने का घोषणा कब किया था? तो सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को किया था, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? तो हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? पंडित मदन मोहन मालवीय थे, आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कब बनी? यानी कि ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कब बनी थी? तो सोलह छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को बनी थी, ठीक है।
तो सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट था। देखिए स्टूडेंट्स, इतना ही क्वेश्चन आपके लिए, चालीस क्वेश्चन आज के लिए था। तो अगर चैनल से, अगर इस चैनल से जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव देता रहूँगा, सारा सब्जेक्ट का दूंगा, जरूरी नहीं कि सिर्फ history का ही, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या फिर और भी जितने सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सब सारा का दूंगा, ठीक है। तो ठीक है स्टूडेंट, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, जय।